Hi friends, welcome back to my channel. मैं हूं श्रद्धा, एक नए वीडियो के साथ। आज के वीडियो में मैं अगेन fashion मिस्टेक का वीडियो लेके आई हूं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, आज का टॉपिक। आज के वीडियो में मैं सिक्स fashion मिस्टेक की बात करूंगी। ये मिस्टेक बहुत से लोगों से बाई मिस्टेक हो जाती है, तो आप ये वीडियो को पूरा देखें और अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक किए बिना ना जाएं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा लें ताकि आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। पहली जो मिस्टेक है डैट इज़, मुझे लगता है बहुत बार लोग जल्दबाजी में करते हैं, that is legging as a pant. बहुत लोग लेगिंग्स जो होती हैं, जो कुर्ती के साथ लेगिंग पहनी जाती हैं, उनके साथ टॉप वगैरह भी पहनते हैं। लेगिंग एज ए पैंट बिल्कुल नहीं अच्छी लगती, वो लॉन्ग कुर्तीज़ के साथ ही अच्छी लगती है, अदरवाइज़ उसका जो फैब्रिक होता है वो ऐसे लाइक्रा टच में होता है, तो लेगिंग एज ए पैंट अच्छी नहीं लगती, वल्गर लगती है, साइड से अच्छे नहीं लगते, उसमें आपके हिप वगैरह अजीब से दिखते हैं। तो अगर आप लेगिंग को एज ए पैंट पहनते हैं तो आप ये इस मिस्टेक को अवॉइड करिए। जो दूसरी मिस्टेक है इसको मैंने खुद ने भी किया है और मिस्टेक भी बड़े शहरों में मैंने कभी नहीं देखी, लेकिन छोटे शहरों में अभी भी लोग, मतलब मैंने तो काफ़ी दिन पहले की थी, लगभग फाइव सिक्स ईयर पहले मैंने ये मिस्टेक की थी। वो भी मुझे मतलब ऐसा नहीं कि मुझे पता नहीं था, बट मैंने जल्दबाजी में की थी। बट जो छोटे छोटे शहरों में ना, छोटे मतलब गांव कस्बे वगैरह में मैंने देखा है लोग ये मिस्टेक भर भर के करते हैं। डैट इज़ एक शादी फंक्शन में मतलब एक बहुत अच्छा सा लहंगा वहंगा ख़रीद लेते हैं, बट उसकी फिटिंग नहीं कराते। सेम मिस्टेक मैंने अपने भाई की शादी में की थी। उसका रीज़न ये था कि मतलब मैं, मेरे घर से लखनऊ हंड्रेड किलोमीटर से ज़्यादा है और मैंने वहाँ लहंगा ख़रीदा था जाके, तो मेरे पास टाइम नहीं था कि मैं उसको वहाँ फिटिंग के लिए दूँ, और क्योंकि अगर फिटिंग के लिए देते तो उसको लेने जाना पड़ता फिर से, तो फिर से कौन हंड्रेड किलोमीटर जाता लहंगा लेने। <laughs> तो मैं घर पे उठा लाई थी और फिर शादी के बिजी शेड्यूल में मैं अपना लहंगा फिटिंग नहीं करा पाई थी। तो सेम मिस्टेक मैंने बहुत सारे लोगों को, अभी जो शादी का सीज़न चल रहा है ना, इसमें भी मैंने लोगों के फ़ोटोज़, स्टेटस, इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हाट्सअप दिखते हैं ना, तो मतलब तो मैं देखती हूँ तो मुझे लगा उनको भी जल्दी रही होगी मेरी तरह, या हो सकता है कुछ लोग को ये बात पता ही ना हो कि लहंगे की भी अच्छे से फिटिंग हो जाती है। जो शॉप होते हैं वो लोग फिटिंग करके देते हैं, बट अगर मेरी तरह आपने बहुत दूर से लहंगा ख़रीदा और आपके पास टाइम नहीं है तो आप उसको घर में ला के छोटे टेलर से भी करवा सकते हैं, या अगर आपको स्टिचिंग वगैरह आती है तो यूट्यूब पे हज़ारों ट्यूटोरियल पड़े होंगे जिन पे लहंगे को लहंगे को फिटिंग कैसे करें आप डालेंगे तो जहाँ से उनकी कलियाँ जुड़ी होती हैं ना, वहाँ से जो है आपको सिर्फ बेल्ट खोलना होगा और वहाँ से उन कलियों को जैसे इतनी इतनी एक एक इंच जुड़ी है तो आप उनको डेढ़ इंच दो इंच कर दें सारी कलियों को, तो ऑटोमेटिक कमर का साइज़ बराबर आ जाएगा। लेंथ भी आप वहीं से काट के छोटी करके फिर से बेल्ट लगा सकते हैं। अभी रिसेंटली मैंने कई लोगों को नोटिस किया कि बहुत अच्छे अच्छे महंगे महंगे लहंगे पहने हैं और नीचे वो ऐसे मतलब उनका शेप अच्छा नहीं लग रहा।
ऐसे नीचे उनमें हैवी बॉर्डर है तो वो बॉर्डर तो नीचे जाके स्टे कर रहा है, ऐसे खड़ा है, और बीच में जो जगह है वो ऐसे इकट्ठा हो रहे हैं कपड़े जो ज़्यादा है, यानी लेंथ उसकी अगर ज़्यादा है तो। तो अगर आप भी ये मिस्टेक कर रहे हैं तो इसको अवॉइड करिए।
तो आप अगर लहंगे को फिटिंग करके पहनेंगे तो ज़्यादा अच्छा लुक देगा अकॉर्डिंग टू विदाउट फिटिंग।
तो mistake number three mistake number three मैंने एक आध वीडियो में और इंक्लूड किया है कि लोग fashion के चक्कर में बहुत अजीब व गरीब फुटवेयर पहनते हैं। तो फुटवेयर ऐसी चीज़ है जो आपके लुक को बहुत बहुत ज़्यादा डिफाइन करता है। किसी ऐसे फुटवेयर को स्टाइलिश के चक्कर में पहन लिए हैं और उसके कारण फिर आप अपनी पूरी चाल ख़राब कर रहे हैं। तो कभी भी फुटवेयर एक ऐसी चीज़ है जिसमें आप ज़्यादा एक्सपेरिमेंट बिल्कुल ना करें। सबसे पहले हमेशा कंफर्ट की तरफ जाए। मतलब I am not saying कि आप हील ना पहने, बिल्कुल हील पहने, बट जो आपके कंफर्टेबल में हो, आप मतलब जिसमें बहुत ईजिली जिसको कैरी कर पाएँ, ऐसा पहनने के बाद अनकंफर्टेबल ना बने। कपड़े एक बार आप थोड़ा फंसा लो टाइट वाइट कुछ भी <laughs> स्टाइलिश से, बट जो जो फुटवियर है ना वो अनकंफर्टेबल कभी भी ना पहने, कभी भी ना पहने। पूरी आपकी चाल बर्बाद कर देता है, पूरा आपका लुक ख़राब कर देता है, आपका खड़े होने का पोस्चर चेंज हो जाएगा, आप चलेंगे अजीब तरीके से। तो अपने फुटवेयर को हमेशा ही कंफर्टेबल रखें, मतलब नॉट शादी फंक्शन, हमेशा के लिए। नेक्स्ट मिस्टेक ये है, ये मिस्टेक भी मैंने थोड़ा बहुत की है, मतलब बहुत ज़्यादा तो नहीं पर की है। एक ही साइज में, जैसे आपने ऑनलाइन या कहीं भी देखा तो सपोज आपको, सपोज मुझे एम साइज़ लगता है तो मैं एम साइज़ के अलावा किसी और चीज़ पे नज़र ही नहीं डालती। मतलब ऑनलाइन में भी हुआ तो या हम मॉल मार्केट कहीं भी गए तो बस M size, M size. But some time क्या होता है, आप अलग भी एक आध ट्राई करके तो देखें, एक ही साइज़ में ना फंसे रहें। कुछ कपड़े ढीले ढाले भी अच्छे लगते हैं, कुछ कपड़े फिटिंग भी अच्छे लगते हैं, तो आप एक साइज़ ऊपर एक साइज़ नीचे वाला भी ट्राई करें। ऐसा ज़रूर नहीं है कि आप मतलब एकदम लिख गया है कि एम साइज़ ही पहनना है और कुछ नहीं पहनना है। कभी कभी लूज़ पैटर्न कितने, आजकल लूज़ पैटर्न कितना चल रहा है, तो आप अपनी टी शर्ट वगैरह में स्पेशली जो जीन्स के साथ अगर आप ऐसे राउंड नेक वगैरह टी शर्ट पहनती हैं तो सब अगर आप एम साइज ही पहनती हैं, एक बार आप एल साइज लेके देखिए, मतलब हल्का सा जो लूज़ वाला टी शर्ट होता है ना, बड़ा अच्छा लगता है। और उसको अगर आप टक इन वगैरह करके पहने जीन्स के साथ तो बहुत अच्छी लगती है। तो एक ही साइज में ना फंसे रहें, एक आध साइज ऊपर भी ट्राई करें। आजकल के fashion के दौर में ज़्यादा फिटिंग वाले कपड़े कम अच्छे लगते हैं, थोड़े से लूज, आजकल थोड़े से लूज़ कपड़े चल रहे हैं और जो कि कंफर्टेबल भी होते हैं। fashion मिस्टेक नंबर फोर्थ, हो सकता है इससे बहुत लोग डिसएग्री करें, बट अकॉर्डिंग टू मी मुझे ऐसा लगता है कि सेम कलर के ड्रेस के साथ सेम कलर की ज्वेलरी उतनी नहीं अच्छी लगती, उतनी पॉप करके नहीं दिखती, उतनी उठ के नहीं दिखती जितनी कंट्रास्ट ज्वेलरी अच्छी लगती है। नहीं ज़्यादा आप एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं तो आप गोल्डन में जाएं, सिल्वर में जाएं, मतलब कंट्रास्ट ज्वेलरी में जाएं। फुल आउटफिट एक ही कलर का है और उसी पे आपने अगर मैचिंग ज्वेलरी पहन ली तो वो उतना अच्छा नहीं लगता जितना आप अलग कलर अगर ज्वेलरी पहने तो ज़्यादा अच्छा लगता है। नेक्स्ट मिस्टेक, नेक्स्ट मिस्टेक भी मैंने लोगों को ऑब्जर्व करके ही देखा है। जैसे आजकल दो चार साल से बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट काइंड ऑफ के पल्लू लोग ड्रेप करते हैं, बहुत ही स्टाइलिश पल्लू ड्रेप करते हैं। लो पल्लू होता है और वो पतले से एकदम बना के पल्लू होता है, बहुत स्टाइलिश लगता है, बहुत अच्छा भी लगता है। बट रेगुलर ब्लाउज होता है फ्रंट ओपन वाला, और, और अगर आप एकदम फिटिंग वाले ब्लाउज़ पहनते हैं एकदम ऐसे, बहुत सारी मैंने लेडीज़ों को देखा है ब्लाउज़ मतलब उनको लगता है एकदम बड़ी मुश्किल से बंद किया जाए वो फिटिंग से ब्लाउज़ पहनना पसंद करते हैं एकदम फिटिंग वाले, और उसमें फ्रंट ओपन है और उससे के साथ अगर आप डिज़ाइनर पल्लू बनाते हैं तो वो बराबर मतलब बहुत ही भद्दा लगता है। मैंने रिसेंटली मैंने एक दो लोगों को देखा था कि वो फ्रंट ओपन के साथ ऐसे साइड पल्ला लेके डिज़ाइन पूरी लो वाला बनाए, तो जो चेस्ट एरिया है ना वहाँ पे जो ब्लाउज का शेप आया था बड़ा गंदा लग रहा था। यहाँ से मतलब वो अगर वो ढीला होता ब्लाउज़ तब वो मुझे लगता है नहीं भद्दा लगता। तो वो जितने भी उनकी हुकें बंद थी ना वहाँ से ऐसे थोड़ा थोड़ा सा गैप, मतलब उनकी बॉडी नहीं दिख रही थी पर ब्लाउज़ में जहाँ ऐसे जैसे हुक फंसाते हैं, मतलब मैं अपनी बात समझा पा रही हूँ कि नहीं, हुक बंद करते हैं ऐसे, एक एक पट्टी होती है एक इसमें होती है, हुक बंद करते हैं। तो जब वो ज़्यादा फिटिंग होता है ना तो ऐसे थोड़ा सा वो कपड़ा इकट्ठा हो जाता है, स्मूथली बैठता नहीं है, प्रॉपर नहीं सेट होता। तो उस तरह के ब्लाउज में अगर आप डिज़ाइनर पल्लू बना रहे हैं, साइड पल्लू बना रहे हैं खूब फैशनेबल, तो वो सामने जो आपकी बटन पट्टी है ना बड़ी गंदी लगती है। तो अगर आप ऐसा मिस्टेक कर रहे हैं तो इससे भी ज़रूर बचें। स्टाइलिश पल्लू लें तो आप बैक हुक वाले ब्लाउज़ पहनें, फ्रंट हुक वाले ब्लाउज़ ना पहनें। मेरा भी आज का वीडियो जिसमें मैंने सिक्स fashion मिस्टेक की बात की है, हो सकता है आप लोग कुछ बातों से आप डिसएग्री करें, तो अपना अपना पॉइंट व्यू होता है, अपने अपने पहनने के तरीके होते हैं और हर चीज़ हर इंसान पे लागू भी नहीं होती है। कमेंट करके बता सकते हैं कि कौन सी बात इसमें से आपको सही लगी, कौन सी बात इसमें से नहीं सही लगी, और अपनी राय मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक किए बिना ना जाएँ, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें अगर अभी तक आपने नहीं किया है, और फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी करें। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, keep smiling, see you soon.